Hello friends, welcome back to our YouTube channel Study Band. So friends, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप सब अच्छे से होंगे और अपनी तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे। सो, हमने लास्ट लेक्चर में स्टार्ट किया था matrices and determinant and I have told you कि हम पहले matrices को कंप्लीट करेंगे देन हम डिटर्मिनेंट को कंप्लीट करेंगे। So I have already made part one on matrices तो अगर किसी बच्चे ने उस पार्ट को नहीं देखा है तो आई रिक्वेस्ट कि आप जाइए और पहले उस पार्ट को देखिए, क्योंकि उस पार्ट के अंदर मैंने इंट्रोडक्शन के बारे में बताया है कि कॉलम क्या होते हैं, रोज़ क्या होते हैं, matrices क्या होती है, देन टाइप्स के बारे में मैंने डिस्कस किया है, ठीक है, और ऑपरेशंस कैसे लगते हैं matrices के, वो सब मैंने उसमें बताया है। तो अगर आपको वो सब नहीं आता है तो आप पार्ट वन देखिए ताकि आपके वो कंसेप्ट और वो बेसिक अच्छे से स्ट्रांग हो जाए, क्योंकि बेसिक स्ट्रांग होंगे तो आप इसके ऊपर क्वेश्चंस ईजिली कर पाएंगे। matrices अच्छे से आएगा, डिटर्मिनेंट ऑटोमेटिकली आपको आना शुरू हो जाएगा। चलिए अब बिना किसी देरी के पार्ट टू को स्टार्ट करते हैं। matrices में अभी तक हमने पढ़ा था ऑपरेशंस एडिशन कैसे करते हैं, डिफरेंसेस कैसे निकालते हैं, तो आज हम स्टार्ट करेंगे कि मल्टीप्लिकेशन ऑफ matrices की कैसे की जाती है। आज हम सीखेंगे कि दो matrices को हम कैसे मल्टीप्लाई करते हैं, ये वाला ऑपरेशन आज हम इस वीडियो में सीखेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अगर एक मैं जनरल मैट्रिक्स लेता हूं, जैसे एक मैट्रिक्स ए है और मैं यहाँ पे एक जनरल बना रहा हूँ कि लेट्स टेक एन एग्जांपल, उसके अंदर जो एलिमेंट हैं ए एलिमेंट्स हैं और उनकी जो पोजीशंस हैं वो मैंने आई और जे से रिप्रेजेंट कर दी, ठीक है। और मैं एक ऑर्डर ले लेता हूँ कि हमें नहीं पता, तो ऑर्डर में मैं ले लेता हूँ एम क्रॉस एन का एक ऑर्डर है उनका। Is it clear? Then एक अनदर मैट्रिक्स मैंने ले ली, बी मैट्रिक्स ले ली, ठीक है। इसके जो एलिमेंट्स हैं मान लो बी एलिमेंट्स हैं, ठीक है, और उनकी भी मैंने पोजीशंस लिख दी आई और जे से। देन अब उस matrices का भी कुछ ऑर्डर होगा। लेट्स टेक एन एग्जांपल, उसका ऑर्डर एन ओ है, ठीक है, एन बाई ओ है। अभी एन बाई ओ ही क्यों लिया, यहाँ पे एम एन ही क्यों लिया, वो मैं अभी आपको बताऊंगा। देन जब इनको मल्टीप्लाई करेंगे we get a matrix C, हमें एक अनदर मैट्रिक्स मिलेगी दैट इज सी मैट्रिक्स मिलेगी। और जो उसके अंदर एलिमेंट होंगे वो कैसे एलिमेंट होंगे, let's take an example, multiply करने पे हमें एक न्यू एलिमेंट्स मिलते हैं, सी एलिमेंट्स होंगे उसके अंदर और उसकी पोजीशंस एलिमेंट्स की लिख दी मैंने आई और जे से, ठीक है। देन अब इस मैट्रिक्स का जो ऑर्डर आएगा वो ऑर्डर क्या होगा, this is very very important, ठीक है। लेट्स टेक एन एग्जांपल, इसका मैट्रिक्स का ऑर्डर मैं आपको बता देता हूँ डायरेक्ट। इसका जो ऑर्डर बनेगा that is M by O order बनेगा, ठीक है, अभी आया कैसे है उस चीज़ को आपने समझना है। तो कभी भी दो matrices को आपने अगर मल्टीप्लाई करना है तो सबसे बड़ी चीज़ आपने याद रखनी है उनके ऑर्डर की। उनका ऑर्डर जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है यहाँ पे। कैसे? आप यहाँ पे देखेंगे इसका जो ऑर्डर था ए का, that is M by N, ठीक है, और बी मैट्रिक्स का जो ऑर्डर था that is N by O. तो दोनों matrices के आपने देखने हैं जिनको मल्टीप्लाई कर रहे हो तो उसका जो लास्ट ऑर्डर और जिससे आप कर रहे हो उसका फर्स्ट ऑर्डर, ये सेम होना चाहिए। ये दोनों चीज़ें क्या होनी चाहिए? सेम होनी चाहिए। अगर ये सेम नहीं है तो ये मल्टीप्लाई ही नहीं होंगे। इसको आपने इस पॉइंट को अच्छे से ध्यान में रखना है कि आप जिस भी matrices को मल्टीप्लाई करने जा रहे हैं उसका जो लास्ट वाला ऑर्डर है एम बाई एन और जिससे मल्टीप्लाई करेंगे उसका ऑर्डर स्टार्टिंग वाला, वो सेम होने चाहिए। अगर ये दोनों सेम होंगे तभी ये matrices मल्टीप्लाई होगी, अदरवाइज हम इस पे मल्टीप्लिकेशन ऑपरेशन नहीं अप्लाई कर सकते। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इसको करते कैसे हैं, अब हम इसे एग्जाम्पल से समझेंगे। ठीक है, चलिए मूव करते हैं और एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। आप यहाँ पे देखेंगे मैं एक मैट्रिक्स ए ले लेता हूँ और जिसका ऑर्डर मैं यहाँ पे देखिए टू वन थ्री टू, ये कौन सा ऑर्डर है जल्दी से बताइए, टू बाय टू का ऑर्डर है। और मैं यहाँ पे दूसरी मैट्रिक्स लेता हूँ बी और जिसका मैं ऑर्डर चेंज कर दूंगा टू एंड थ्री। आप देखेंगे इसका ऑर्डर क्या है, टू बाय वन। अब आपको पता है ना ये एम और एन क्या है, इसको हम क्या बोलते हैं, ये रो को रिप्रेजेंट करता है। किसको रिप्रेजेंट करता है? रो को। और जो एन है इट रिप्रेजेंट कॉलम, ये कॉलम को रिप्रेजेंट करता है। ये आपको पता होना चाहिए, ये सारा मैंने लास्ट वीडियो में बताया हुआ है, तो इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ पार्ट वन देखिए, फिर आपको ये पार्ट टू अच्छे से समझ आएगा। अब आप देखेंगे यहाँ पे जो ए मैट्रिक्स है, जो मैंने ए मैट्रिक्स ली है, इसका जो ऑर्डर है, तो इसका ऑर्डर क्या लिया हुआ है मैंने, इसका ऑर्डर लिया है टू बाय टू का। तो इसका जो कॉलम का है, कॉलम नंबर और दूसरे मैट्रिक्स का रो नंबर, ठीक है, ये दोनों ऑर्डर क्या होने चाहिए, नंबर सेम होने चाहिए, ये वैल्यू सेम होनी चाहिए। ठीक है, कैसे, फिर से बोलता हूं, फर्स्ट का ये रो है और ये कॉलम है, ये रो है और ये कॉलम है, तो फर्स्ट का जो कॉलम है और दूसरी का जो रो है, ये दोनों वैल्यू सेम होनी चाहिए। फर्स्ट मैट्रिक्स का जो कॉलम है ऑर्डर, ऑर्डर में जो कॉलम होता है और सेकंड मैट्रिक्स का जो ऑर्डर में रो होता है, उन दोनों की वैल्यू क्या होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए। अगर ये सेम नहीं होगी तो हम इसमें मल्टीप्लाई नहीं कर पाएंगे। ठीक है, अब आपने देख लिया दोनों वैल्यू सेम है, तो अब आपको पता है, एक जर्नल आइडिया आपके पास है कि जो भी हमारी मैट्रिक्स बनेगी उसका ऑर्डर क्या बनने वाला है, उसका ऑर्डर बनेगा टू बाय वन का ऑर्डर बनेगा। अब ये कैसे बनेगा चलिए देखते हैं अच्छे से। यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ ए बी, मतलब ए और बी को मल्टीप्लाई किया जा रहा है। तो मल्टीप्लाई कैसे किया जाता है आप उसे देखें, दैट इज इंपॉर्टेंट।
ये जो फर्स्ट रो है, आप देख पा रहे हैं ये पूरी जो फर्स्ट रो है, इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे फर्स्ट कॉलम के साथ। इज इट क्लियर? चलिए कैसे करेंगे, आप यहाँ से इसका रो वन लेंगे और यहाँ से कॉलम वन लेंगे। ये हमेशा एक फॉर्मूला याद रखना है, पहले जिसको मल्टीप्लाई कर रहे हैं उसको पहले रो को और दूसरे जिससे कर रहे हैं उसके कॉलम से मल्टीप्लाई करना है। कैसे करना है मैं अभी आपको समझाता हूँ। रो वन का first element that is two, okay लिखा मैंने टू। कॉलम वन का फर्स्ट एलिमेंट दैट इज टू, दोनों को मल्टीप्लाई कर दीजिए, सिंपल। नेक्स्ट रो वन का सेकंड एलिमेंट इसको ऐड करेंगे that is one, and column one का सेकंड एलिमेंट दैट इज थ्री, दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, सिंपल, खत्म। फिर से रो सेकंड देखेंगे और कॉलम सेकंड नहीं देखेंगे, कॉलम वन से ही देखेंगे, ठीक है। अब इसको कैसे करेंगे, क्योंकि यहाँ पे कॉलम और कोई है ही नहीं है, तो यही कॉलम रो वन से भी मल्टीप्लाई होगा और यही कॉलम रो टू से भी मल्टीप्लाई होगा, ठीक है। डाउट नहीं रखना है, बस ये है कि इसका इतना ध्यान रखना है जो रो वन है जब इसे कॉलम से मल्टीप्लाई किया है तो यहाँ पे क्या बनने वाला है, एक रो बनने वाली है, और जब रो टू को इसी कॉलम से करेंगे तो अगेन सेकेंड रो बनने वाली है, बस ये है, ठीक है, और कुछ नहीं है। आप करते जाइए, धीरे धीरे आपको समझ आएगा। थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे टू से, दैट इज सिक्स, ठीक है। मैं इसको थोड़ा एलेबोरेट करके लिखता हूँ ताकि आप अच्छे से समझ पाएँ ये कि सिक्स आया कहाँ से है। तो यहाँ पे थ्री था, रो टू का first element that is three, column one का first element that is two, दोनों को मल्टीप्लाई कर दीजिए, प्लस रो टू का second element that is two and column one का सेकंड एलिमेंट दैट इज थ्री, दोनों को मल्टीप्लाई कर दीजिए, दैट्स इट। अब आप इसे इजीली लिख सकते हैं, क्या आ जाएगा मैं यहाँ पे लिख के दिखा देता हूँ आपको। जब इसे सॉल्व करेंगे you will get two into two that is four plus one into three three, very good, three into two six. अब तो आगे हलवा हो गया, अब तो आप खुद भी कर सकते हैं, पर मैं आपको करके दिखा देता हूँ कि आंसर हमारा क्या आने वाला है। That is four plus three seven and six plus six that is twelve. तो ये आपकी मैट्रिक्स आ गई है। तो ए इंटू बी की वैल्यू हमारे सामने आ चुकी है। अब इसका ऑर्डर आपने लिखना है तो ऑर्डर आप देखेंगे दैट इज टू बाय वन, और ऐसा ही ऑर्डर हमने यहाँ पे स्टार्टिंग में ही फ्रेम कर लिया था। किसको, matrices को देख के, दो matrices जिसको मल्टीप्लाई करना था उसको देख के हमने खुद से ही ऑर्डर फ्रेम कर लिया था कि इसका ऑर्डर ऐसा आएगा, और आप देख रहे हैं आंसर में भी ऑर्डर कुछ उसी तरह का है। आई होप आपको समझ आया होगा इस क्वेश्चन को कैसे कर किया मैंने। अगर नहीं समझ आया हम एक और एग्जाम्पल लेते हैं और फिर समझते हैं। इस बार मैंने कॉलम वन लिया था, अब मैं कॉलम दो लेके दिखाऊंगा। रो भी दो होंगी और कॉलम भी दो होंगे। चलिए देखते हैं। चलिए अब मैं यहाँ पे एक और क्वेश्चन लेता हूँ। Let's take an example. A matrix है हमारे पास, टू थ्री फोर टू, ठीक है। अब इसका ऑर्डर आप खुद बता दीजिए क्या है ऑर्डर, टू बाई टू का है, वेरी गुड। अब हम बी लेते हैं one minus two three and five, और इसका ऑर्डर भी क्या है, टू बाई टू का है। तो अब आपको दिख रहा है, मैं यहाँ पे फिर से लिख देता हूँ two by two, two by two. तो जो भी आपको मल्टीप्लाई करके वैल्यू आएगी, ए बी की जो वैल्यू आएगी, तो उसका जो उस matrices का ऑर्डर भी क्या होने वाला है, तो आप देखेंगे टू बाय टू, ये हुई, यही होगा। तो ये कैसे हुआ, तो यहाँ का फर्स्ट मैट्रिक्स का रो और सेकंड मैट्रिक्स का कॉलम आप ऐसे पिक कर लेंगे तो ये आपका ऑर्डर बन जाएगा, ठीक है। बट जिसको पिक नहीं किया है, मेक श्योर कि उसकी वैल्यू सेम होनी चाहिए। अगर वैल्यू सेम नहीं होगी तो हम मल्टीप्लाई नहीं कर सकते, ये ऑपरेशन नहीं लगा सकते। आई होप आपको अब ये पॉइंट अच्छे से क्लियर हो गया होगा। लेट्स स्टार्ट। अब हम इनको ए और बी को मल्टीप्लाई करते हैं। तो ए बी को मल्टीप्लाई करने के लिए आप क्या करेंगे, आप, मैं फिर से यहाँ पे बता रहा हूँ, रो वन लेंगे और इसको मल्टीप्लाई करेंगे कॉलम वन से, ठीक है, इस तरह से। तो ये रो वन है और ये कॉलम वन है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे। मल्टीप्लाई कैसे करना है मेरे साथ करते जाइए और ध्यान से देखते जाइए, स्टेप बाय स्टेप आपको सारा समझ आ जाएगा। तो सबसे पहले रो वन का first element that is two, column one का फर्स्ट एलिमेंट दैट इज वन, इन दोनों को क्या करेंगे हम, मल्टीप्लाई करेंगे, हो गया। प्लस रो वन का सेकंड एलिमेंट दैट इज फोर, इसको मल्टीप्लाई करेंगे कॉलम वन के सेकंड एलिमेंट से दैट इज माइनस टू, खत्म। आया समझ? अब इसी तरह से हम क्या करेंगे, इसी रो को, क्योंकि यहाँ पे कॉलम सेकंड भी है तो इसी रो को सेकंड कॉलम से भी मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। और जब मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा यहाँ पे कॉलम वन बन चुका है, अब हमारा कॉलम टू बनेगा इसी तरह से। चलिए देखते हैं, रो वन का first element that is two multiply करेंगे कॉलम टू के फर्स्ट एलिमेंट से दैट इज थ्री, प्लस कर देंगे। अब रो वन के सेकंड एलिमेंट को दैट इज फोर मल्टीप्लाई कर देंगे कॉलम टू के सेकंड एलिमेंट से दैट इज फाइव। सिंपल, यहां तक ऐसे करना था। आई होप आपको अब ये स्टेप समझ आया है। इसी तरह से हम सेकंड स्टेप को भी फॉलो करेंगे। रो टू यहाँ पे देखेंगे, इस रो टू को जब आप मल्टीप्लाई करेंगे कॉलम वन से तो कॉलम वन के नीचे वैल्यू आएंगी। इसी रो को जब मल्टीप्लाई करेंगे कॉलम टू से तो उसकी वैल्यू कॉलम टू के अंडर आएगी। आई होप आप अब अच्छे से समझ पा रहे होंगे। चलिए स्टेप बाय स्टेप करते हैं। अब रो टू के first element that is three multiply column one के फर्स्ट एलिमेंट के साथ दैट इज वन, वेरी गुड।
प्लस कर देंगे रो टू के सेकंड एलिमेंट को दैट इज टू, मल्टीप्लाई कर देंगे कॉलम वन के सेकंड एलिमेंट के साथ दैट इज माइनस टू। सिंपल, देखिए कितना सिंपल है, प्रैक्टिस से आप सब चीज़ें आसानी से कर पाएंगे। चलिए रो टू के first element that is three multiply करेंगे कॉलम टू के फर्स्ट एलिमेंट के साथ दैट इज थ्री, प्लस कर देंगे रो टू के सेकंड एलिमेंट को दैट इज टू मल्टीप्लाई कर देंगे कॉलम टू के सेकंड एलिमेंट के साथ दैट इज फाइव। दिस इज, तो अब आप इजीली मल्टीप्लाई कर सकते हैं। अब तो हलवा हो गया आपके सामने क्वेश्चन, अब तो कुछ रहा ही नहीं है। जैसे आप मल्टीप्लाई करेंगे two multiply two that is two, plus करेंगे इन दोनों को four minus two that is minus eight, तो यहाँ पे मैं क्या लिखूंगा, माइनस एट लिखूंगा। Then three into two, three into one three, जैसे प्लस करेंगे टू मल्टीप्लाई टू करेंगे तो माइनस फोर, तो यहाँ पे मैं क्या लिखूंगा, माइनस फोर लिखूंगा। आई होप आपको समझ आ रहा है मल्टीप्लाई कैसे किया जा रहा है। Two into three that is six, plus कर देंगे four into five that is twenty, and next इसी तरह से थ्री थ्री जा नाइन प्लस टेन। अब आप इसको और फर्दर सॉल्व करके वैल्यू निकाल सकते हैं। ये मैं डायरेक्ट भी कर सकता था बट मैं स्टेप बाय स्टेप आप लोगों के लिए कर रहा हूँ ताकि आपको किसी भी स्टेप पे कोई कंफ्यूजन ना रहे, स्टेप बाय स्टेप समझ आए आपको। एक बार आप समझ लेंगे, जब हम प्रैक्टिस वाले एमसीक्यू या प्रैक्टिस सीरीज स्टार्ट करेंगे तो आप देखेंगे हम वहाँ पे बहुत ही स्पीड से क्वेश्चन को सॉल्व कर पा रहे हैं। ठीक है, यहाँ पे जो टाइम लग रहा है ये टाइम इसलिए लग रहा है क्योंकि मैं एक एक स्टेप, एक एक स्टेप को मल्टीप्लाई कैसे करते हैं वो भी आपके सामने शो कर रहा हूँ, ताकि जिस बच्चे ने अभी तक मैथ इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ा ही नहीं था और उसे पता ही नहीं है तो वो भी इस वीडियो को अगर देखता है तो वो आसानी से समझ पाता है कि इस स्टेप को और नेक्स्ट स्टेप में कैसे हम पहुंचे हैं। ठीक है, तो हर एक स्टेप को मैं ब्रीफली एक्सप्लेन कर रहा हूँ। चलिए आगे मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री में से माइनस फोर गया दैट इज़ माइनस वन। ऐसे ही हम सिक्स प्लस ट्वेंटी करेंगे that is twenty six, nine plus ten is nineteen. तो ये हमारे आ गई मैट्रिक्स। तो आप इसका ऑर्डर देखेंगे, ऑर्डर क्या है, टू बाय टू का। और इसी तरह का ऑर्डर हमने पहले ही क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले ही प्रिडिक्ट कर लिया था कि इसका ऑर्डर क्या आने वाला है। तो आप इस पॉइंट को भी याद रखें कि क्वेश्चन में एमसीक्यू की फॉर्म में हमें क्वेश्चन आने, ऑब्जेक्टिव फॉर्म में क्वेश्चन आने हैं एग्जाम में, तो एग्जामिनर ऐसा भी हमसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि वो हमें एक matrices दे दे और बोले अगर हम इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो जो आंसर हमारे पास आएगा तो उसका ऑर्डर क्या होगा। तो आपको फर्दर सॉल्व नहीं करना है कि उसका आंसर क्या है, आपने सिर्फ ये बताना है कि उस मल्टीप्लाई करने के बाद उस matrices का क्या ऑर्डर क्या है, उस ऑर्डर क्या आएगा वो आपने बताना है। तो ऑर्डर आने के लिए कैसे पता चलेगा वो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था। आई होप आपको अब ये पॉइंट क्लियर है। अब आप म-, दो matrices को मल्टीप्लाई किए बिना ही आप उसका ऑर्डर बता सकते हैं कि आंसर में ऑर्डर क्या आने वाला है, और अगर मल्टीप्लाई करने को भी आए तो आप मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं कि टू matrices को मल्टीप्लाई कैसे किया जाता है। आई होप आपको ये क्वेश्चन, ये एग्जाम्पल यहाँ तक अच्छे से क्लियर हो चुकी है। तो चलिए अब मूव करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। Next point is transpose of matrix. कि ट्रांसपोज कैसे करना है matrices का वो अब हम समझेंगे। अभी ट्रांसपोज क्या होता है, ट्रांसपोज को आप ऐसे समझिए सिंपल कि अगर हम इंटरचेंज करते हैं रो एंड कॉलम को, एक matrices हमारे पास है, उसके जो एलिमेंट्स होते हैं अंदर, आपको पता है उसके अंदर रोज होती हैं, कॉलम होती हैं, अगर हम उसको इंटरचेंज कर दें, उनकी पोजीशंस को इंटरचेंज कर दें, तो उस इंटरचेंज को करने को ही हम ट्रांसपोज बोलते हैं। ठीक है, क्या बोलते हैं, ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स। ठीक है, तो जनरली इसको कैसे डिनोट किया जाता है, जैसे ए है तो ए का अगर हम ट्रांसपोज कर देंगे तो उसको हम ए और ऊपर पावर की फॉर्म में हम टी भी लिखते हैं, और समटाइम्स हम ए की पावर में ये हल्का सा डैश भी लिखते हैं। तो ये सब किसको रिप्रेजेंट करता है, ये ट्रांसपोज ऑफ matrices को रिप्रेजेंट करता है। आई होप आपको ये पॉइंट अच्छे से क्लियर हो रहा है कि हम ट्रांसपोज को रिप्रेजेंट कैसे करते हैं। चलिए एग्जाम्पल देखते हैं और एग्जाम्पल से आपको अच्छे से समझ आएगा। लेट्स टेक एन एग्जाम्पल। मैं एक ए मैट्रिक्स लेता हूँ और मैं यहाँ पे एक जनरल पहले एलिमेंट्स ले रहा हूँ, A B C D E F. तो आपने देखा मैंने ए मैट्रिक्स ली और उसके अंदर एलिमेंट मैंने ले लिए हैं। अगर मैं अब इस matrices का क्या करूं, ए matrices का अगर मैं ट्रांसपोज करता हूं तो ट्रांसपोज करने के बाद मेरे पास क्या आएगी वैल्यू, किस तरह से मैट्रिक्स बनेगी, आइए उसको देखते हैं। तो ए ट्रांसपोज मैं क्या से ए के ऊपर कॉमा लिख सकता हूं या ए के ऊपर टी भी लिखूं, तो ये सब किसको डिनोट करता है, ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स ए को डिनोट करेगा। आई होप आपको ये पॉइंट अच्छे से क्लियर है। चलिए अब आपने देखा यहाँ पे रो वन जो थी that is A B C थी, एलिमेंट्स क्या हैं रो वन के, ए बी सी। अब जो एलिमेंट्स थे रो वन के अंदर, अब वो यहाँ पे कहाँ चले जाएंगे, कॉलम वन के अंदर। तो मैं ए बी सी को जो रो वन में लिखा था अब मैं उसको कहाँ लिखूंगा, कॉलम वन में लिखूंगा। कैसे लिखूंगा, ए बी सी, सिंपल। इसी तरह से जो रो टू के एलिमेंट हैं अब वो कहाँ चले जाएंगे, कॉलम टू के अंदर चले जाएंगे। रो टू में क्या था, डी ई एफ, तो वो कॉलम टू में चला जाएगा, that is D E F, simple, और ये ख़त्म, बूम। तो हमारी जो ए मैट्रिक्स है अब उसका ट्रांसपोज करेंगे तो वो कैसे दिखेगा, इस तरह से दिखेगा, ठीक है। अब आप इसका ऑर्डर देखिए, इस मैट्रिक्स का जो ऑर्डर था वो कितना था, रो कितनी थी, जल्दी से दो रो थी, और कॉलम कितने थे, तीन कॉलम थे, ठीक है। अब जैसे हमने इस मैट्रिक्स का ट्रांसपोज किया तो उल्टा हो गया, कैसे, अब रो कितनी बन गई है, तीन बन गई है, कॉलम कितने बन गए, दो बन गए हैं। तो आप देख रहे हैं जैसे हम ट्रांस ट्रांसपोज करते हैं मैट्रिक्स का तो उसका ऑर्डर भी क्या हो जाता है, ट्रांसपोज हो जाता है। टू थ्री इसका ऑर्डर था तो वो ट्रांसपोज करने के बाद थ्री बाई टू ऑर्डर बन गया। आई होप आपको ये भी पॉइंट अच्छे से समझ आ गया होगा। चलिए एक एग्जाम्पल लेते हैं और फिर इसको समझते हैं अच्छे से। लेट्स टेक एन एग्जाम्पल. मैंने ए मैट्रिक्स ले ली, two minus three four minus five, ठीक है, और यहाँ पे मैंने बी मैट्रिक्स ले ली है and that is three two five four. तो ये मैंने दो matrices ले ली हैं आपके सामने। अब मुझे क्या करना है, ये प्रूफ करना है। लेट्स टेक एन एग्जांपल, मुझे ये प्रूफ करना है कि ए प्लस बी का ट्रांसपोज इज इक्वल टू ए का ट्रांसपोज प्लस बी का ट्रांसपोज के इक्वल आता है, ठीक है। इस चीज़ को मुझे क्या करना है, प्रूफ करके दिखाना है। अगर मैं ए और बी को पहले प्लस कर लूँ देन ट्रांसपोज करूँ, या ए ट्रांसपोज और बी ट्रांसपोज करके फिर प्लस करूँ, तो दोनों की वैल्यू इक्वल आती है, ये मुझे प्रूफ करना है, ठीक है। तो चलिए पहले मैं ए का ट्रांसपोज ले लेता हूँ। यहीं पे ए का ट्रांसपोज क्या हो जाएगा, जैसे ट्रांसपोज करूँगा ए का तो जो रो वन है वो कॉलम वन में चला जाएगा, तो that is two minus three. यहाँ पे फोर और माइनस फाइव है तो फोर माइनस फाइव, ये ए का ट्रांसपोज आ गया। ऐसे बी का ट्रांसपोज क्या आ जाएगा हमारे सामने, three two five four. Clear है? तो इसी तरह से आप क्या कर सकते हैं, इनको ऐड कर सकते हैं। ए ट्रांसपोज प्लस बी का ट्रांसपोज दोनों को ऐड कर दीजिए, ठीक है। ऐड करके क्या आएगा, अब आप देखिए ऐड कैसे करना है। यहाँ से मैं टू को ले रहा हूँ और यहाँ से मैं थ्री को ले रहा हूँ, तो टू प्लस थ्री फाइव, ठीक है। यहाँ से मैं फोर को ले रहा हूँ और यहाँ पे फाइव को ले रहा हूँ, तो इट बिकम कितना, नाइन। वेरी गुड। इसी तरह से minus three and two it become minus one. ऐसे ही माइनस फाइव और फोर को ऐड करेंगे तो माइनस वन आएगा। इज इट क्लियर? तो ये हमारी वैल्यू आ चुकी है एडिशन करने पर ए का ट्रांसपोज प्लस बी के ट्रांसपोज को। नाउ अब हमने सबसे पहले क्या करना है, ए प्लस बी करना है। तो ए प्लस बी आप यहाँ पे देख रहे हैं, तो ए को और बी को ऐड करते हैं, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं टू है और यहाँ पे आप थ्री देख पा रहे हैं, ठीक है। मैं इसे अंडरलाइन कर देता हूँ, यहाँ पे टू है और यहाँ पे थ्री है, तो दोनों को ऐड करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, फाइव मिलेगा। वेरी गुड। यहाँ पे आप देख रहे हैं माइनस थ्री एंड यहाँ पे टू, दोनों को ऐड करने पे क्या मिलने वाला है, माइनस वन। वेरी गुड। और इसी तरह से आप देखेंगे यहाँ पे क्या लिखा है, फोर, और यहाँ पे लिखा है फाइव, दोनों को ऐड करिए आंसर आएगा नाइन। और यहाँ पे है लास्ट में minus five and here is four, तो दोनों को ऐड करिए माइनस वन। अब आप सिंपली क्या करेंगे, आप इसका ट्रांसपोज कर देंगे। किसका, ए प्लस बी का ट्रांसपोज करिए, क्योंकि ए प्लस बी कर लिए। अब इस होल मैट्रिक्स का क्या करेंगे, ट्रांसपोज करेंगे। तो आप जैसे ट्रांसपोज करेंगे तो आपकी वैल्यू क्या आएगी, फाइव और माइनस वन जो रो में है आप इसको कॉलम में लिख देंगे, that is five and minus one. और यहाँ पे रो टू में नाइन और माइनस वन है तो ये कॉलम टू में चला जाएगा, नाइन एंड माइनस वन। तो आप देख रहे हैं कि ये दोनों ही matrices, ये दोनों ही matrices क्या आई हैं, वैल्यू सेम आई है। तो यही छोटी-छोटी प्रॉपर्टी यहाँ से बन जाती है कि अगर ए प्लस बी करेंगे उसका ट्रांसपोज इक्वल होगा ए ट्रांसपोज प्लस बी के ट्रांसपोज, तो आप देख रहे हैं बिल्कुल सही है ये, तो ये प्रॉपर्टी सेम है। तो इसी तरह से कई बार प्रॉपर्टी ये भी आती है, अगर हम ए का ट्रांसपोज करें और उस ट्रांसपोज का दोबारा से ट्रांसपोज करें तो हमारी वैल्यू किसके बराबर आएगी, ए के बराबर आएगी, सिंपल। ठीक है, तो ऐसी छोटी-छोटी आप प्रॉपर्टी देखेंगे ये ऑटोमेटिकली यही छोटे-छोटे कंसेप्ट से ही निकल रही हैं। ठीक है, आपको किसी को भी रटने की ज़रूरत नहीं है, आप जैसे स्टेप बाय स्टेप करते जाएंगे, क्वेश्चंस को समझते जाएंगे तो आप ऑटोमेटिकली समझेंगे कि क्या-क्या प्रॉपर्टी कहाँ से निकली है। ऐसे रटने बैठोगे बहुत सारी प्रॉपर्टी आई डोंट थिंक कि आप फिर रट पाएंगे और कर पाएंगे। उन बच्चों के लिए जो स्पेशली जिनका बैकग्राउंड मैथ नहीं है उनके लिए मुश्किल हो जाएगी। तो चलिए इसी तरह से अब हम नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं और देखते हैं कि नेक्स्ट क्या है, सिमेट्रिक मैट्रिक्स। ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है सिमेट्रिक मैट्रिक्स, और एक और होगी स्क्यू सिमेट्रिक matrices. अब दोनों को अभी पढ़ेंगे। तो सिमेट्रिक matrices क्या है, आपने हमेशा याद रखना है कि एक मैट्रिक्स लेनी है, पर वो कैसी matrices होनी चाहिए, एक स्क्वायर मैट्रिक्स होनी चाहिए। ठीक है, स्क्वायर matrices आपको पता है जिसकी number of rows and number of column क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, उसको हम स्क्वायर matrices बोलते हैं। आई होप आपको ये भी पॉइंट क्लियर है, नहीं पॉइंट क्लियर है तो आपको फिर से बता रहा हूँ, पार्ट वन देखना पड़ेगा, पार्ट वन के बिना आपको ये पार्ट अच्छे से समझ नहीं आएगा। तो चलिए अब हम सिमेट्रिक matrices को देखते हैं। सिमेट्रिक matrices वो matrices होती है जब हम एक स्क्वायर matrices का क्या करते हैं, ट्रांसपोज करते हैं। जब हम एक स्क्वायर matrices का क्या करेंगे, ट्रांसपोज करेंगे, और ट्रांसपोज करने के बाद उसकी वैल्यू फिर से उसी matrices के इक्वल आएगी, तो उसको हम बोलते हैं सिमेट्रिक matrices.
आपने एक matrices ली ए और उसका ट्रांसपोज किया तो उसका ट्रांसपोज क्या होगा, ए ट्रांसपोज। तो ये दोनों वैल्यू अगर इक्वल आती है तो इट मीन्स वो कैसी matrices थी, वो एक सिमेट्रिक matrices थी। आई होप आपको समझ आया होगा। नहीं आया अभी एग्जांपल लेंगे, समझ आ जाएगा। बस इतना याद रखना है, एक स्क्वायर matrices अगर हम लेते हैं और उसका जैसे हम ट्रांसपोज करते हैं तो उसकी जो वैल्यू आती है वो भी उस matrices के ही इक्वल आती है। It means that is symmetric matrices. चलिए एग्जाम्पल देखिए और फिर आप अच्छे से समझ पाएंगे। मैंने यहाँ पे ए matrices ले ली, दैट इज आप वन ले लीजिए, माइनस वन, फाइव, ठीक है, और यहाँ पे आ जाएगा माइनस वन, टू, वन, यहाँ पे फाइव, वन एंड थ्री। तो अब आपने ये ए matrices ले लिए। जैसे ही मैं इस matrices का क्या करूँगा, ट्रांसपोज करता हूँ, तो आप देखेंगे इसका ट्रांसपोज भी सेम ही आएगा। जैसे यहाँ पे रो, मैं ऐसे नहीं लिखूंगा, मैं आपको दिखाऊंगा। ये रो वन है, ठीक है, इस रो वन के जो एलिमेंट्स हैं आप उसको कॉलम वन में लिखिए। तो रो वन के एलिमेंट्स देखिए क्या हैं, वन, माइनस वन और फाइव। लिख दीजिए यहाँ पे वन, माइनस वन एंड फाइव। इसी तरह रो टू के एलिमेंट देखिए, that is minus one, two, one. इसी तरह रो थ्री के एलिमेंट देखिए, दैट इज फाइव, वन, थ्री, ठीक है। तो ये आपका बन गया। अब उससे पहले आप देखिए जो मैंने matrices, गिवन matrices एग्जांपल में ए ली थी, उसका ऑर्डर क्या था, थ्री बाय थ्री का, ठीक है, क्योंकि हमें हमेशा ये कौन सी स्क्वायर matrices ही लेनी है, विदाउट स्क्वायर matrices ये पॉसिबल नहीं होगा। तो आप देख रहे हैं अब जो ए matrices थी और ए ट्रांसपोज जो matrices आई है, the value of those matrices are equal, उनकी जो वैल्यूज हैं वो बिल्कुल ही सेम है, एक जैसी हैं। आप देख पा रहे हैं, अगर ये इक्वल आती है तो वैसे उसी को हम क्या बोलते हैं, सिमेट्रिक matrices बोलते हैं। आई होप आपको अब ये पॉइंट अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अगर हो गया है तो चलिए दूसरे पार्ट को समझते हैं, स्क्यू सिमेट्रिक matrices क्या होती है। तो स्क्यू सिमेट्रिक matrices इसका उल्टा है। अब उल्टा क्या है, हमेशा फिर से हमने क्या लेनी है, एक स्क्वायर matrices ही लेनी है। जैसे हम स्क्वायर matrices ले लेंगे और उसका ट्रांसपोज करते हैं, अगर उसका ट्रांसपोज गिवन वैल्यू के गिवन matrices के नेगेटिव के इक्वल आता है तो it means that is skew symmetric matrices. अभी मैंने क्या बोला मैं आपको यहाँ पे लिख के दिखाता हूँ। ए matrices थी और इसका ट्रांसपोज किया तो वो ट्रांसपोज क्या है, नेगेटिव ऑफ ए ट्रांसपोज के इक्वल आए तो उसको हम क्या बोलते हैं, स्क्यू सिमेट्रिक matrices बोलते हैं। तो आप यहाँ पे इजीली समझ पा रहे हैं कि जो matrices ए है that is equal to the negative of transpose of matrix A लिखा हुआ है, ठीक है। अब ये कैसे आया मैं आपको यहाँ पे समझाता हूँ एग्जांपल देके, ताकि आपको अच्छे से समझ भी आ जाए। तो यहाँ पे देखिए आप, मैं एक ए मैट्रिक्स लेता हूँ, ठीक है, उसकी वैल्यू आप देखिए zero one minus one Minus one zero one and one minus one zero. तो ये मैंने एक ए मैट्रिक्स ले ली है। अब मैं इसका क्या करूँगा, ट्रांसपोज करता हूँ। लेट्स टेक एन एग्जांपल, मैंने ए का ट्रांसपोज किया, तो जैसे ए का ट्रांसपोज करूँगा तो उसकी वैल्यू क्या आएगी, जो रो वन में होगा उसे कॉलम वन में लिखूंगा। दैट इज रो वन में क्या है, जीरो वन माइनस वन, लिखिए यहाँ पे zero one minus one. Row two में क्या है, minus one zero one. Row three में क्या है, वन माइनस वन ज़ीरो। तो उनको यहाँ पे मैंने लिख दिया। अब आप देखेंगे क्या ये दोनों matrices सेम है, तो आप देखेंगे नहीं, यहाँ पे ज़ीरो था, यहाँ पे ज़ीरो बिल्कुल ठीक है, यहाँ पे वन था पर यहाँ पे माइनस वन है, तो ये बिल्कुल ठीक नहीं है, इक्वल नहीं है। अगर आप यहाँ से देखें, अगर मैं इस होल मैट्रिक्स के अंदर से माइनस को बाहर ले लूँ, ठीक है, अगर माइनस को मैं बाहर निकाल देता हूँ तो आप देखेंगे ए matrices जो है, अगर मैं उसमें से माइनस को, माइनस वन को बाहर निकाल दूँ तो अंदर क्या रहेगा, तो जब माइनस को आप बाहर निकालेंगे तो अंदर साइन चेंज हो जाएंगे। ज़ीरो था तो ज़ीरो का तो साइन तो सेम रहता है, आगे अंदर जो माइनस वन था अब ये प्लस का वन बन जाएगा, जो प्लस का वन था वो माइनस का वन बन जाएगा। ये पॉइंट तो आपको समझ आता है ना कैसे करते हैं। ऐसे ही यहाँ पे प्लस का वन था, माइनस बाहर चला गया तो अंदर माइनस का वन रह गया, ज़ीरो का ज़ीरो रहेगा, माइनस वन था माइनस बाहर चला गया तो प्लस का वन बन गया। ऐसे ही माइनस वन था तो ये प्लस का वन बन गया, प्लस का वन था तो यहाँ पे माइनस का वन एंड ज़ीरो सेम का सेम रहेगा। तो आप देखेंगे ये अब जो मैट्रिक्स आई है, ए का जो ट्रांसपोज है अब और ए मैट्रिक्स थी, अब उनकी वैल्यू सेम है। अगर हम क्या करें, माइनस को बाहर ले लें, तो इट मीन्स अगर हम देखते हैं A matrices that is equal to negative of transpose of matrices A के बराबर आता है, और जब ये आता है तो इसी को हम क्या बोलते हैं, स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स बोलते हैं। आई होप आपको अब ये पॉइंट अच्छे से क्लियर हो गया होगा। ठीक है, एक बार देख लीजिए दोबारा से, वीडियो को पीछे जाके देखिए ताकि आपको अच्छे से समझ आए अगर आपको कोई डाउट रह गया। स्टिल अगर आप किसी भी टाइप में, किसी भी पार्ट में अगर कोई कंफ्यूजन रह गई है, कोई डाउट रह गया है, तो आप मुझे पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में, या आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन करिए और वहाँ पे भी आप मेरे से डाउट क्लियर अपने कर सकते हैं। तो आई होप आपको ये समझ आ गया होगा। एक पॉइंट और आपने याद रखना है, जो जब भी आप स्क्यू सिमेट्रिक matrices देखेंगे तो उसके अंदर जो डायगोनल होते हैं, डायगोनल जो होंगे matrices, उस एलिमेंट्स, डायगोनल एलिमेंट्स हमेशा ज़ीरो के बराबर होने चाहिए, क्योंकि ये ऑलवेज ज़ीरो के इक्वल होते हैं। अगर ये ज़ीरो के इक्वल नहीं होंगे तो ये हमारी स्क्यू सिमेट्रिक matrices नहीं कहलाएगी। ठीक है, आई होप आपको ये समझ आ गया होगा। कुछ पॉइंट्स और हैं बेसिक, आप उसे भी आप नोट डाउन कर सकते हैं। जैसे मैं एक ए प्लस ए ट्रांसपोज करता हूँ तो ये जो है this is what, this is symmetric matrix. क्या है ये? ये एक सिमेट्रिक matrices के इक्वल आता है, ठीक है। इसी तरह से ए माइनस ए का ट्रांसपोज करता हूँ तो ये किसके आएगा बराबर, it will be skew symmetric. ये कुछ छोटे-छोटे पॉइंट है, आप याद रखें ताकि आपको आगे जब क्वेश्चंस हम करेंगे तो वहाँ पे आपको हेल्प करेगा। आई होप आपको क्लियर है। तो ए प्लस ए का ट्रांसपोज को अगर ऐड करते हैं that become skew, skew, uh, symmetric matrices, and A minus A का transpose it become skew symmetric matrices. तो इस लेक्चर को हम यहाँ तक ही करते हैं, ठीक है। matrices हमारा यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स वो खत्म हो चुके हैं। अब नेक्स्ट लेक्चर में डिटर्मिनेंट पे लेके आऊँगा। डिटर्मिनेंट को जैसे हम कंप्लीट करेंगे देन दोनों को मिलके हम एग्जाम्पल्स करेंगे, क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है। इस चैप्टर के अंदर जितने भी क्वेश्चंस हैं इंपॉर्टेंट, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, जो लास्ट ईयर भी पूछे गए थे, उसके हम यहाँ पे सॉल्व करेंगे, ठीक है। अभी मैं इंट्रो करा रहा हूँ ताकि इंट्रो आप अच्छे से समझ जाएं, बेसिक समझ जाएं। जब आप क्वेश्चंस करने की अलग स्लाइड आएगी तो वहाँ पे हम ये सब अप्लाई करेंगे एक साथ। एक वीडियो में ये सब होना पॉसिबल नहीं है, इसलिए मैं पार्ट्स में लेके आ रहा हूँ ताकि वीडियो छोटी रहे और आप इजीली पढ़ भी पाएँ। तो कोई भी डाउट आता है मुझे फिर से कमेंट सेक्शन में पूछिए, और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर आप फर्स्ट टाइम चैनल पे, अ, आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और bell icon को दबाना ना भूलें ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें। तो थैंक यू गाइस, बाय बाय।